हेलो दोस्तों, Aanchal Terrace Garden में आपका स्वागत है। वीडियो की शुरुआत रेक्स बिगोनिया के फ्लावर के साथ। बहुत ही खूबसूरत फूल आते हैं पिंक कलर के, इसमें परमानेंट प्लांट होता है। फ्लावरिंग इसमें विंटर में ही होती है फ्रेंड्स, देख सकते हैं आप। रेनी सीजन से फ्लावरिंग शुरू हो जाती है और विंटर तक इसमें अच्छी फ्लावरिंग चलती है। और आज हम जिस टॉपिक पे बात करने वाले हैं वो Dieffenbachia प्लांट है। इसकी कटिंग लगाएँगे, इसलिए वीडियो को पूरा एंड तक ज़रूर देखिए और पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करिए मेरे चैनल को। तो चलिए शुरू करते हैं। दो प्रकार के Dieffenbachia के प्लांट है मेरे पास, एक ये वाला और एक ये वाला। ये जो देख रहे हैं वो लगभग डेढ़ दो साल पुराना प्लांट है। इसको मैंने कटिंग से तैयार किया था और इसको मैंने अभी एक दो महीने पहले ही ऐड किया है अपने गार्डन में। तीन ब्रांच इसमें निकले हुए हैं, आप देख सकते हैं, जिसमें से दो ब्रांच को मैं कट करूँगी। कोई भी आप तेज़ धार वाला चाकू ले लीजिए और इसको कट कर लीजिए, क्योंकि प्रूनर में ये कटेगा नहीं, तो चाकू लेना ही है अच्छा धार वाला। और थोड़ा सा दूर से ही कट करूँगी। और देखिए ये पोर्शन मिट्टी में दबा था, इसलिए इसमें जड़ भी बन गई है। और ये वाला भी हम कट कर लेंगे, ये इस तरह से। एक ब्रांच को मैं रहने दूँगी अब इसी पॉट में। और ये बारह इंच के पॉट में लगा हुआ प्लांट है, आप देख सकते हैं, बहुत सुंदर प्लांट होता है। बेस्ट एयर प्यूरीफायर प्लांट के नाम से जानते हैं। और चलिए टेरिस पे चलते हैं अब, टेरिस पे ही कटिंग लगाऊंगी मैं। ये आ गए हम टेरिस पे और मैं ये पॉली बैग में लगाऊंगी। इसमें गुल दोपहरी का प्लांट लगा हुआ है। अब इसमें सीड बन गए हैं तो इसको अब मैं हटाऊंगी और इसी में हम कटिंग लगाएंगे, तो फिर हटाती हूँ मैं पहले। और ये देखिए फ्रेंड्स, इसमें तो रूट्स आ गए हैं तो कोई दिक्कत नहीं है। इसको मैं सिंगल प्लांट ही ग्रो करूँगी पॉट में ही। और जो एक और हम कटिंग लिए हैं उसको ये पॉली बैग में ग्रो करेंगे। ये देख रहे हैं, ये पॉली बैग है। वेल ड्रेन सॉइल होना चाहिए। वैसे तो जो Dieffenbachia का प्लांट है वो आ, समर का प्लांट होता है। समर और रेनी सीजन में इसकी ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है। विंटर में थोड़ा सा स्लो हो जाता है, तो कोई बात नहीं, अभी भी हम इसकी कटिंग लगा सकते हैं। और इसको मैं एक कटिंग लगाऊंगी प्लांट के सहित, पत्तों के सहित। और ये वाला देखिए, Dieffenbachia का जो प्लांट होता है उसकी कटिंग आप आड़ी भी लगा सकते हैं और खड़ी भी, तो मैं दोनों तरीके से आपको लगा के दिखाऊंगी। और नोड एरिया होना चाहिए, इस तरह से आप दो दो इंच की कटिंग ले लीजिए, दो दो ढाई ढाई इंच की। ये देखिए, ये नोड एरिया है उसका, यहीं से जड़ निकलेगी। तो इसको हम खड़ी लगाएंगे इस तरह से। और यहाँ पर देखिए दो नोड एरिया है, यहाँ देख रहे हैं फ्रेंड्स, ये यहीं से जड़ इसकी निकलेंगी। और इसको भी हम दबा देंगे, सिंपल तरीका है।
ये देखिए, एक कटिंग मैंने आड़ी लगाई है और दो कटिंग खड़ी लगाई है। और ये जो पत्तों सहित जो है, उसको मैं ऐसे ही लगा दूँगी इसमें, ये भी, इसके भी रूट्स निकल जाएँगे। और इसके जो रूट्स निकलेंगे वो लगभग डेढ़ से दो महीने में निकलेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि बहुत जल्दी इसमें रूटिंग नहीं होती, टाइम लगता है थोड़ा। तो किसी भी टूल्स की मदद से होल कर लेंगे। और अभी सितंबर का महीना चल रहा है, आज सितंबर की बीस तारीख है और आप देख सकते हैं, देख रहे हैं फ्रेंड्स ये इस तरह से ये हमारा कटिंग रेडी हो गया है। और खूबसूरत पत्तों के लिए इसको लगाया जाता है इस प्लांट को। ज़मीन में ये आउटडोर भी चल जाता है और यदि हम किस पॉट में लगाते हैं तो फिर ऐसे जगह रखें जहाँ सुबह सुबह की एक दो घंटे की सनलाइट इनको मिले। साल में दो तीन बार फर्टिलाइज़ कर दीजिए, बहुत बढ़िया चलता है। Easy to maintain, easy to grow plant. Over watering से ही बचाना होता है इसको, ज़्यादा पानी की भी इसको ज़रूरत नहीं होती। लो मेंटेनेंस प्लांट होता है। तो ये देखिए, ये भी बारह इंच का पॉट है मेरा, एक प्लांट इसमें भी रेडी हो जाएगा। और प्लास्टिक का पॉट है, ज़्यादातर मेरे इंडोर प्लांट हैं वो सारे प्लास्टिक के पॉट में ही लगे हुए हैं। थोड़ा सा पॉइजनस प्लांट होता है फ्रेंड्स, जब भी आप इस प्लांट के साथ काम करें तो काम करने के बाद अच्छे से वॉश कर लें हाथ को। और पेट से भी बचाना होता है, जो पालतू जानवर हम रखते हैं अपने घरों में, उससे भी बचाएँ और छोटे बच्चों से भी इस प्लांट से बचाएँ, छोटे बच्चों को भी। पॉइजनस होता है ये प्लांट और हवा को शुद्ध करने वाला प्लांट होता है। और बहुत सारी वैरायटी इसकी मिलती है नर्सरी में, खूबसूरत लीव्स वाले। मेरे पास दो ही है और इस तरह से ये दोनों प्लांट लगकर तैयार हो गए हैं। और आज मैं एक और प्लांट को रिपोर्ट करूँगी। तो थोड़ा-थोड़ा काम करते रहने से हमारा जो काम का बोझ है वो हल्का हो जाता है फ्रेंड्स। और विंटर की तैयारी भी करनी है। और ये देखिए, ये हमारा लगकर तैयार हो गया है ये दोनों प्लांट। और इसके पत्तों को रिमूव भी करूँगी मैं, दो तीन पत्ते ही बचाऊँगी ऊपर के टीप वाले। अभी सीजर मेरे हाथ में नहीं है तो। और इसको लगाने के बाद मैं उसको भी कट कर दूँगी उनके Dieffenbachia के पत्तों को। और ये मेरा दस इंच का सीमेंट का पॉट है और ये जो आप देख रहे हैं वो कटिंग से लगा हुआ प्लांट है। इसमें पिंक कलर के मल्टी पेटल वाला हिबिस्कस का प्लांट है ये, गुच्छे वाला हिबिस्कस। जैसा कि आप मेरे गार्डन में देखे हैं रेड कलर का तो ये पिंक वाला है, ये मेरे पास नहीं था। दो तीन कटिंग मैंने लगाई थी जिसमें से दो कटिंग तो चल गई। ये देखिए अर्थवाम केचुआ बहुत अच्छा काम करता है हमारे गार्डन में केचुआ, तो इसको बिल्कुल फेंकना नहीं चाहिए, मिट्टी में ही दे डाल देना चाहिए, पॉट में ही। पोरस बनाता है हमारी मिट्टी को केचुआ। और ये देखिए जड़ बन गई है इसकी, देख रहे हैं फ्रेंड्स। तिरछा कटिंग मैंने लगा दिया था साइड में, और बहुत सारे कटिंग लगे हुए थे तो मैंने साइड में ही दबा दिया था। और इसको पॉट देना ज़रूरी भी है, ज़्यादा दिन तक प्लास्टिक के पॉट में मैं नहीं रख सकती। ये परमानेंट फ्लावरिंग प्लांट होता है, गुड़हल, गुलाब, ये ऐसे प्लांट होते हैं जिसको आप या तो सीमेंट के पॉट में लगाएँ या फिर मिट्टी के पॉट में। इस तरह से मैं रिपोर्ट कर दूँगी। और पत्तियों की खाद मिली हुई है मिट्टी में, तो अभी ज़्यादा मैंने फर्टिलाइज़र इनमें ऐड नहीं किया है। फर वर्मी कंपोस्ट मेरा ख़त्म भी हो गया है, दो चार दिनों में मैं लाऊंगी। और मेन मेरा फर्टिलाइज़र आप जानते ही हैं, वर्मी कंपोस्ट ही यूज़ करती हूँ मैं अपने सारे प्लांट्स पर। और हिबिस्कस में जो पोटास वाला, पोटेशियम वाला जो खाद होता है वो ज़्यादा अच्छा रहता है। और सीवीड का लिक्विड फर्टिलाइज़र भी आप देते रहें, पंद्रह दिन महीने दिन के गैप में स्प्रे करें, फोलियाज स्प्रे, और मिट्टी में भी डाल दें। एप्सम सॉल्ट का भी स्प्रे कर सकते हैं महीने में एक बार, बहुत अच्छा फिर फ्लावरिंग करता है हमारा हिबिस्कस का प्लांट। और एक नया प्लांट भी रेडी हो गया मेरा। इस साल मानसून में मैंने बहुत सारे नए नए प्लांट बनाए हैं कटिंग से, तो ये बहुत ही खूबसूरत प्लांट भी मेरे गार्डन में इस साल ऐड हो गया। बहुत खूबसूरत फूल आता है इसका, पिंक कलर का मल्टी पेटल का फ्लावर आएगा इसमें। और दो तीन महीने में इसमें फ्लावरिंग शुरू भी हो जाएगी। और जब भी फ्लावर्स आएंगे मैं आपसे अपडेट ज़रूर दूंगी। और थोड़ा सा पानी इसमें डाल देना है, मिट्टी तो खैर गीली थी मेरी, फिर भी पानी रिपोर्टिंग के बाद थोड़ा सा पानी डालना ही चाहिए, इसमें भी मैं डाल दूँगी। और इनके पत्तों को रिमूव भी करना है, दो तीन पत्ते बस रखूँगी मैं। और इनका अपडेट भी दूँगी, आप लोग के साथ शेयर करूँगी। लगभग दो महीने में इसमें रूटिंग हो जाएगी Dieffenbachia में। तो आज की वीडियो में यही सब कर रही थी मैं काम। और ये जो गुल दोपहरी है, हमारा जो नून फ्लावर है वो कंप्लीट हो चुका है। तो इसके अब मैं सीड को कलेक्ट कर लूँगी नेक्स्ट ये नेक्स्ट सीज़न के लिए। और यदि मैं इसको अभी भी डाल कर देखूँगी, यदि ये विंटर में भी चलता होगा ये प्लांट, क्योंकि फ़र्स्ट टाइम मैंने लगाया था इसको अपने गार्डन में इस साल। और ये देखिए मैच्योर सीड को ही कलेक्ट करना है। ये देख रहे हैं फ्रेंड्स जो पक चुके हैं उनको, और जो ग्रीन है वो कोई काम के नहीं है। इतना काफ़ी है मेरे लिए, बहुत सारे निकलते हैं एक सीड पॉट से। और ये ग्रीन वाला नहीं करेंगे, अब मैं इसको हटा दूँगी, ये सारे प्लांट्स मेरे कंपोस्ट बिन में चले जाएँगे। तो आज की वीडियो में यही सब शेयर करना था। वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, कोई भी इंक्वायरी हो तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछिएगा, मैं ज़रूर आंसर करूँगी आप लोग से। तो फिर मिलते हैं फिर अगली वीडियो में, तब तक के लिए happy gardening, bye, thank you.